बड़ी गंबीर किसम की गटना इसमें निकल के आई जो कि मार्पीर करना अपने जो आरोपियों विद्वार आरोपियों पर इसमें नाम है वहीं आसपास के रहने वाले पक्पो गोशी, संजेर जोशी, साथ में संतोष पटे, सोजें गोड, मसराम गोशी, जगन गोशी, आरोपियों की तजलीक कर रहे है। जब पहले सुछन परी तो यह बताया था कि एक गटी के सांथ मार्पीट की गई है जिसकी कालंतर में मिल्टी होगी और एक दो दिन के अंतर गटनगरा होना बताया था उसमें जब हम लोगों को जानकारी मिली तो हम लोगों ने दो तीम बनाई इसमें डिशनल एस्पी, CSP इसमें प्रवाई को अक्तिविट करके और अलग-अलग पॉइंट पर जगजाद शुरू की तो फिर यह निकलका है कि यह पॉइंट सही है और अंटी-मेंटी इसमें मितच की जो पहचान है वो कनेरा देव निवासी निर्मल पटें के रूम में हुई है और जब उनके पर और बड़ी कंबीर किस्म की घटना इसमें निकल के आई जो कि मार्पीट करना अपने जो आरोपियों विद्वार आरोपियों पर इसमें नाम है वहीं आस-पास के रहने वाले पक्पो गोशी संजेर जोशी साथ में संतोष पटेर शोजेंग और मसराम गोशी जगन गोशी और इतने तो बारा नाम अभी तर उनका रोल चिल्मित हो गया है इसके अलावा भी कुछ है जो हम लोग जिनकी भूमिका की तज़्दीक कर रहे हैं अभी आगे बढ़ेगी तो उनका रोल भी क्लियर होगा हमके द्वारा किये गया है आप रादिक कर रहे हैं और जैसे-जै जैसे साक्षे समय मिलते जाएंगे तो और भी इसमें आरोपी बढ़ने की नमभावना है जैसा मैंने आपसे बताया कि प्रतक है इनको बुलाया और इनके साथ इनका जो कनेवदेव के बार जो कट है वहां पर इनका एक ऑफिस ताइप का आरोपी होगा वहां पर इसके गर के लिए बेजा गया तो घर में इनका स्वास्त थराब है और जब यह उस्पिटल ले जा रहे हैं तब सरक कुछ लोगों ने जो उस इलाके में जिनका कहना चाहिए कि प्रभाव कुस्प्रभाव या भाय है उन लोगों ने भायां किया कि इसकी गपना की सूचना जिलाएं पर भी मार पिटाई या अन्य अन्य अतना ही काविग कर सकते हैं इस भाय इसे ही परिजनों ने होस्पिटल में सही गपना की सूचना थी अभी दल्चीजें सामने आई उससे इंकल क्या रहा है कि इस तर्काल नहीं बताये गया आईस तारिक को और बिना पीएंके 29 तारिक को इन्हों ने सुबह सुबह अंधिन संस्कार बतक्त कर दिया है बीच में कुछ हमारे हाथ में ऐसे साक्षी भी लगे हैं कि जब बीच में परीजन एक दुबार उनका पीम कराने के लिए आप लिश्क देने के लिए भी इन्होंने आपस में चल्चा की और जाने कि यहां पर दो या तीन स्टेजिस के अपराद है तो अपराद स्वयं जो 302 का है इसमें की मतक किसान मार पीट हुए और जिस पर आई चोटों से कारण उनकी मिर्टी हुए दूसरा इनको डराना दंगाना और रिकोर्ण नहीं करने के लिए रिश्क लिए करना तीसरा जो साक्ष इस घठना में थे उनका नश्टी करना उनको साक्ष को नश्ट करना भी अपने आपने बड़ाद है और युकि अ मामला 302 और 304 श़ीर जैने संगीन अपरादों से जुड़ा हुए तो इसमें भी सिमिलर सजा है इसमें की साक्ष नश्ट करना और इसका पूरा शे साक्ष हमें देखे जिसमें की 300 रोर, 304 रोटे के इंडेंस आ रहे हैं तो फिर FIR करके और बारह आरोपियों को अभी लग हमने चिनित किया है इन में से साथ आरोपी हमने गिरफ्तार कर लिये और उनको न्याले भी पेश किया गया है आगे जो बच्चे हुए आरोपी है वही वर्तमान में फरार है उनको की शीक्री गिरफ्तार किया जाए और जैसा मैंने स्टार्टिंग में ही गा कि इसमें तीन-चार पड़ते हैं जो अपराद अपराद इसके वाद सुचना नहीं बेपाएं फिक साक्षों को बिटाना तो इन सभी स्टेजस पे पुलिस विवेजना कर रही है इसमें एक स्पेशल हम लोग सुपरवाईजरी टीम भी रखे हुए इसमें मैं खुद ही मॉनिटर कर रहा हूं परिसनल जो और एडिशनल पर कोई आपस में कुछ आरूबियों ने कोई बताया है कुछ मंतक के घरवालों ने बताया है तो इसको वेरिफाय कर रहे हैं तो मैं अभी कहके उसको एक कलर नहीं करना जाता है पर कोई आपस का वहां लोकल का विवाद या है जो भी कहा सुनी है वहां से चीज शुरूई और मार्पिटाई से उस बात शुरूई एक और कॉइंट मैं ने मिस्की आपको बताना कि उस मार्पीट के दौरान आरोपियों द्वारा मरतक से पैसे की भी डिमांड भी है कि तुम इतना पैसा दो वरना तो मैं जिनना नही तो उसके रहर में जितना पैसा था उसने पुला के दिलवाया अभी पहले पांच लगती मांगोई फिर जो करीज एक सावाला तो पर जुपना नहीं दिलवाया तो वह पॉइंट भी आए तो जैसा आपने मुचा कि कारण तो कारण अभी हम विवेशना में ले रहे हैं दो पांच इसमें अलग-अलग एंगल्स हैं तो पहले सबसे जो इंपॉर्टेंट एंगल है कि इसमें एक रिट्टी की मृत्ती हुई है तो हत्या से सम्मंदित जो है उनके आरोपियों को फिर उनको दुस्परेड़ित करना डराना साक्ष मिटाना इस चीजों पर काम किया है जो इसका बेक्ग्राउंड स्टोरी है कि कारण गया है या प्रॉपर्टी का विवाद है अन्वी चीज़ है वह अभी हम लोग इसकी बेचना करें करें तो इसमें जो घटना स्थर है वहां पर बताया गया है कि पहले वहां पर सीसी टीडी कैमरे जो चीज़ लगी हुई थ और ना कैमरा ना वाइरेंग ना डिया कुछी वहां वत्तमान उपलब तो नहीं है वह या नश्ट किया गया है या कहीं चुपाकर रखा गया है इस चीज में भी वेशना चल रही है और इसमें भी आगे काम करने की जो जो आरूपी ने डल्टेज हैं क्या आरोपी आरूप समय गटना समय जो बताये गया है अंडाजन लगभग लगभग ग्यारा बारा बजे दो पहर से लेकर शाम के चार बजे तक का घटना करम उस स्थान का है जहां पर जटक के साथ माध्पी तो इसके बाद उनको घट बेच गया है जहां पर उनका स्वास पेड़ा और फिर उ कि मूल बॉडी थी वही नहीं नहीं तो कहीं उससे नुक्सान होगा कि आप विवेजना में सब चीजे ले आ जाएंगी उसाथ मतला जैसे पी एम हो जाता यह सब होता तो आपका बिल्कुल ठीक पॉइंट है और इसमें यह भी विदेत हो कि जैसे सबसे बड़ा जो और हलाकि हमारे पास कुछ एविदेंस हैं जिससे ही यह तो से तो रहा है कि हाँ इस रिक्ती की मिल्टी हुई है किन कारणों से हुई है वो चीजें भी अन्य हम लोग कुछ फिजिकल एविदेंस मिलें जो काफी अच्छे क्वालिटी के हैं अच्छे हैं और उसमें पुलि अच्छे करने पर भी वही सजा होगी जो यह अपराज करने पर होगी तो कुछ और लोगों ने जो अपराज में उस समय शामिल नहीं थे कुछ ऐसे दो चार लोग भी है परन्तु जिन्हों ने साक्षे नश्ट करने पर या उसमें सहयों किया तो उतनी दंडगे भागी दा सब्सक्राइब करते हैं तो अननेचरल डेप्ट की जो कैटेगरी वह ही इसलिए कि उसमें पुलिस को सूचना देनी होगी और होस्पिटल बशाशन ने जो वहां पर ड्यूटी डॉक्टर ने जिनने भी यह हैंडल किया है कि उस पर भी हम आगे जाज करी है और यदी अभी कि उसमें उसमें एंगल्स ओपर डखे हुए है कि हो सकता है उन्होंने लापरवाई की है क्या जानगूच के ऐसा किया है या फिर किसी दबाव में किया यह सारे अंगल्स हमार पास ओपन है उसमें तो बिल्कुल इस तरह के पॉइंट रमें आए इसमें दोनों ही एंगल है एक तो भाए का भी बिंदू है वो साथ में प्रलोबन का भी बिंदू है कि दोनों ही बिंदू उसमें जिसकारण से वरना आप पुदी देखिए कि इतनी बड़ी गटना कि कोई रिपोर्ट ना करें ऐसा आपने कम देखा होगा और यह भाए और प्रलोबन दोनों का ही यह आप मेंसे कुछ लोगों यह बिंदू आप दो पर मिले थे मैंने आपको भी तदका लेखती का दूरूप से सामने ही बूला था कि पूरे शहर में चर्चा आती ही तो आप लोगों ने मुझे क्यों नहीं बताया क्या पूरे शहर कहना बहुत असान है आप आदमी का ना आप तो बताये ना आज तो हर गिसी का वो होता है आप यह बात यदि ऐसा लग रहा है तो उसमें हमें काम करने की दुरूद है आपको और हमको दोनों को तो हम लोग इसमें काम करेंगे इसमें मुझे लगता है कि यह अच्छा एक्जामपल होना चाहिए विश्वास आगे बढ़के और अच्छी कारवाई की कड़ी कारवाई की है तो यह मेरे गाल चेक एक एक जामपल की तरह है आप लोग उसको पताया है और आगे किसी कारण से नहीं भी आ सकते हैं तो जैसे को इसको पता चलेगा पूरी शक्ती से मध्यप्रदेश पर शास्यान है मध्य पता चला है कि 28 की रात में भी इसी ने बताया पर यह मता है कि वहां दो पक्षों का जगडा हुआ है ऐसा मुझे बताया गया कि ऐसा एक फोन थाने पर किया गया था और मोतिनगर्व पुलिस वहां पर गई भी उन्होंने वहां पे कुछ तुचार परिवारों से क्राव मे नहीं हुआ है अलाकि यदि हम दुबारा देखें तो मनलब तब तक मिर्टी हो चुकी थी और इशाव गाउं में था पर यदि पूरे शहर में चर्चा दी तो फिर वहां पर पुलिस के पहुंचने के बाद भी लोगों ने नहीं बताया ये भी अपने आपने संशा है अब मतलब अभी स्वास है कहीं न कहीं सर पुलिस के प्रतीच काफी सालों पर्थकारता की पहली बार देखा था कि मरने के बाद जो परिजयन है वो बोलने को तयार ही नहीं है ये मैं मंत्री के खिलाब भी बोलते देखा बड़े-बड़े दबंगों के खिलाब ये पहली बार म तो फिर उंका डियने से मिला हुआ है तो वो एक प्रक्रिया है जो आउशेश पचे भी है जो में चबी है तो वो लिये हैं सर इस केसमें अपने संतोष पटल सुरेंगाण और मीटे शाहिदा इतनों गिरफतारी हो चुकी है जो अभी गिरफतारी है तुशेश हैं उमें संजेश गोशी जड़लक गोशी उमेश गोशी और करनबड़े सर इनको गिरफतर कहां से किया गया था इसमें जो उनके रहने के ठिकाने को इसकी माशारदा इंटरप्राइजेज लेके आया है आपके लिए आकरशक फरनीचर, एलशिप महराजा सोफा, डबल बेड, सिंगल बेड, पलंग, अलमारी, ड्रेसिंग, एवं सभी प्रिकार के आकरशक फरनीचर साथी पाएं मातर 26,000 में आकरशक फरनीचर का संपुर्ण सेट हमारा पता है, माशारदा इंटरप्राइजेज तिली राजगार चोराहा, सोमनात पूरम रूड, सागर मधिवरदेश, हमारा मुबाइल नमबर है, 700624396, 9691987669